Hello everyone, welcome back to commerce point. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे net present value method के बारे में। सबसे पहली बात, net present value method में हम टाइम वैल्यू ऑफ मनी को कंसीडर करते हैं और ये एक बहुत ही अच्छा मेथड है इन्वेस्टमेंट प्रपोजल्स को evaluate करने के लिए। हमारे पास दो तीन प्रोजेक्ट दिए रहेंगे और उसमें से हमने सिलेक्ट करना है कि हमारे लिए सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल प्रोजेक्ट कौन सा है, तो उसके लिए हम net present value method को यूज़ करेंगे। जब आप NPV यूज़ करते हैं तो उसमें आपने एक बात का ध्यान रखना है कि हमें चाहिए profit before depreciation and after taxes. इसका मतलब कि जितने भी प्रॉफिट्स दिए रहेंगे प्रोजेक्ट के, उसमें से डेप्रिसिएशन हमने डिडक्ट नहीं करनी, बट हमने टैक्सेस को डिडक्ट कर देना है। या फिर हम कह सकते हैं हमें कैलकुलेट करना है NPV को कैश इनफ्लो के बेसिस पर। सो कैश इनफ्लो जो है उसमें हम कंसीडर करेंगे डेप्रिसिएशन को, बट हमने टैक्सेस को क्या कर देना है, डिडक्ट कर देना है। ठीक है, तो net present value को कैसे कैलकुलेट करते हैं, that will be equal to present value of cash inflow minus present value of cash outflow. अब हमें इनफ्लो जो है वो तो क्वेश्चन में दिए रहेंगे और हमें कैश आउटफ्लो जो है वो भी दिया होगा। जैसे कि यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया है, दो प्रोजेक्ट है हमारे पास, प्रोजेक्ट एक्स और प्रोजेक्ट वाई। प्रोजेक्ट एक्स के केस में ये पाँच सालों के हमें कैश इनफ्लो दिए हुए हैं और फिफ्थ ईयर में कहा है कि उन्होंने जितना भी सामान बच गया उसको सेल आउट कर दिया एज अ स्क्रैप, तो स्क्रैप से वन थाउजेंड रुपीज़ रिकवर हुए। क्योंकि ये फिफ्थ ईयर में रिकवर हुए हैं तो इसमें हम फिफ्थ ईयर का ही present value यूज़ करेंगे। दूसरा मेरे पास ऑप्शन है प्रोजेक्ट वाई। प्रोजेक्ट वाई के केस में भी पाँच साल के कैश इनफ्लो गिवन है और फिफ्थ ईयर में आपने स्क्रैप सेल कर दिया तो टू थाउजेंड रुपीज़ आपको रिकवर हुए। ये भी फिफ्थ ईयर में किया है तो यहाँ भी मैं फिफ्थ ईयर का फैक्टर ही यूज़ करूँगी। ठीक है, तो कैश इनफ्लो और कैश आउटफ्लो जो है वो आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा, आपको कैलकुलेट करना है present value फैक्टर। अब इस क्वेश्चन में जो आउटफ्लो है, कैश आउटफ्लो की वैल्यू है प्रोजेक्ट एक्स के केस में ट्वेंटी थाउजेंड और प्रोजेक्ट वाई के केस में हमें आउटफ्लो गिवन है that is thirty thousand. ठीक है, हमें कैलकुलेट करना है सबसे पहली बात present value of cash inflow, तो उसके लिए हमें एक फैक्टर चाहिए होगा जिसको हम बोलते हैं PV factor. So PV factor को कैसे कैलकुलेट करना है, कई बार तो एग्ज़ाम में इसकी पीवी फैक्टर गिवन ही होता है डायरेक्ट, आपको कुछ कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है। पर अगर नहीं गिवन तो बहुत इजी फॉर्मूला से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। फॉर्मूला रहेगा one divided by one plus rate of interest raise the power N. N का मतलब है टाइम पीरियड। अगर आप फर्स्ट ईयर के लिए कैलकुलेट कर रहे हैं पीवी फैक्टर तो एन वन हो जाएगा, सेकेंड ईयर के लिए करोगे तो एन टू हो जाएगा, थर्ड ईयर ईयर के लिए करेंगे तो ये थ्री हो जाएगा। इस तरह से जिस साल के लिए आप कैलकुलेट कर रहे हो एन जो है वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको जो है वो फर्स्ट और सेकंड ईयर का कैलकुलेट करके दिखा देती हूँ कैसे कैलकुलेट करना है। मान लीजिए कि आपके पास रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो क्वेश्चन में गिवन है, that is the ten percent. So आप कैसे कैलकुलेट करेंगे, one divided by plus ten percent raise the power N. So first year के लिए ये वन हो जाएगा, सेकेंड ईयर के लिए मैं यहाँ पर क्या लिख दूंगी, यहाँ टू लिख दूंगी, ठीक है। सो इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। One divided by plus ten percent मतलब zero point one raise the power one. So one divided by one plus zero point one, so one point one raise the power one, divide कर दीजिए वन को वन पॉइंट वन के साथ, तो ये मेरे पास आ जाएगा zero point nine zero nine. So ये मेरा फर्स्ट ईयर का पीवी फैक्टर हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख दूंगी फर्स्ट ईयर के लिए फैक्टर है zero point nine zero nine, यहाँ भी फर्स्ट ईयर के लिए लिख दूंगी zero point nine zero nine. अब सेकेंड ईयर का कैलकुलेट करके देख लेते हैं। So it will be one divided by one plus ten percent का मतलब है zero point one raise the power two. So one divided by one plus zero point one, one point one raise the power two, तो हो गया one divided by one point two one. So it will be equals to zero point eight two six. So ये सेकेंड ईयर का फैक्टर जो है मैंने कैलकुलेट कर लिया। इसको यहाँ पर हम लिख लेते हैं सेकेंड ईयर में zero point eight two six, zero point eight two six. इसी तरह से आपने नेक्स्ट ईयर्स का भी कैलकुलेट कर लेना है। टाइम सेव करने के लिए यहाँ पर मैंने ऑलरेडी कैलकुलेट किया हुआ है तो मैं उन्हीं वैल्यूज़ को लिख देती हूँ, ठीक है। ये फिफ्थ ईयर का फैक्टर है, स्क्रैप में भी हम सेम यूज़ करेंगे क्योंकि मैंने फिफ्थ ईयर में ही स्क्रैप को सेल किया है। तो जिस साल आप सेल करोगे, जिस साल आपको कैश इनफ्लो होंगे, उसी साल का फैक्टर आप यूज़ करोगे, ठीक है।
अब हमें मेन चाहिए present value of cash inflow, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। इसको मैं कॉलम वन, इसको कॉलम टू का नाम दे देती हूँ, तो यहाँ पर वन मल्टीप्लाई टू है। उसी तरह से यहाँ पे वन और टू को मल्टीप्लाई करोगे तो हमारे पास present value of cash inflow आ जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं कैलकुलेट करके वैल्यूज लिख लेती हूँ। ये मेरी मल्टीप्लाई करके फैक्टर के साथ वैल्यूज आ गई, ठीक है। और इसका मैंने क्या कर देना है, टोटल कर देना है। टोटल इज 24,227। उसी तरह से सेकंड प्रोजेक्ट के केस में भी हम कैलकुलेट कर लेंगे वैल्यूज को, सिंपल फर्स्ट कॉलम को सेकंड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करके, जाने की कैश इनफ्लो को पीवी फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई करके हम इस वैल्यू को कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल आ गया 34,728। डन। अब हमें क्या चाहिए, हमें मेन कैलकुलेट करना है that is the net present value. और net present value किसकी इक्वल होती है, present value of cash inflow minus present value of cash outflow. ये आपका इनफ्लो की वैल्यू होगी, ये आपकी आउटफ्लो की होगी, दोनों को माइनस कर देते हैं तो मेरे पास ये डिफरेंस आ गया 4,227। So this is your NPV, ठीक है। दूसरे प्रोजेक्ट में भी सेम दोनों का डिफरेंस कैलकुलेट कर लेते हैं, दिस इज NPV. अब किस प्रोजेक्ट को मैंने सिलेक्ट करना है, जिस प्रोजेक्ट के केस में NPV हमारी हायर होगी उस प्रोजेक्ट को मैं सिलेक्ट कर लूंगी। तो X में मेरी NPV है 4,227, Y के केस में है 4,728। तो Y के केस में net present value ज़्यादा है, इसलिए I will go with the Y project. I hope आपको ये वीडियो यूजफुल लगेगी। अगर अच्छी लगी तो don't forget to subscribe commerce point. Thank you everyone.